केंद्रीय विद्यालय संगठन TERM 2 examination 2021-22, class 9th, subject social science blueprint. तो ये BLUE PRINT जो SOCIAL SCIENCE का एग्ज़ाम होने वाला है CLASS 9TH का, उसका SAMPLE PAPER, ठीक है, उसके लिए है। यानी कुछ इसी से मिलता जुलता आपके एग्ज़ाम में QUESTION PAPER आने वाला है। SOCIAL SCIENCE बच्चों को काफ़ी डिफ़िकल्ट लगता है, इसलिए हमने सोचा कि इस पर भी आपको थोड़ी सी जानकारी दे दी जाए। तो देखिए यहाँ पर India and contemporary world 1, ये है टोटल 4 क्वेश्चन 10 मार्क्स के लिए। सेकंड इन्होंने जो बनाया हुआ है इसमें आप देख सकते हैं वेरी शॉर्ट, शॉर्ट, लॉन्ग, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर हैं। इसको आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं। मैप वर्क भी है इससे रिलेटेड 1 नंबर का। सेकंड में है कंटेम्प्रेरी इंडिया 1, ये इसके भी 4 क्वेश्चन हैं 10 नंबर के लिए। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में 1 1 मार्क्स के 2 हैं और 2 मार्क्स के लिए मैप है। मैप बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसमें 100% सही करिए आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। थर्ड यूनिट कहें या थर्ड पार्ट जो भी है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स 1, इसमें 3 क्वेश्चन हैं और वो भी 10 नंबर के हैं, इसमें कोई भी मैप नहीं है। फोर्थ में जो इन्होंने इकोनॉमिक्स दिया हुआ है, इकोनॉमिक्स के 3 क्वेश्चन 10 मार्क्स, कोई भी मैप नहीं है। टोटल 13 क्वेश्चन 40 मार्क्स, ठीक है। तो आइए हम लोग फटाफट एक SAMPLE PAPER देख लेते हैं, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाए। तो ये वो SAMPLE PAPER है, केंद्रीय विद्यालय संगठन 2021 TERM 2 examination, subject social science, और टाइम आपको मिल रहा है इसमें 2 घंटे का, मैक्सिमम मार्क्स है इसका 40। तो जनरल इंस्ट्रक्शंस आप भी पढ़ सकते हैं, हम लोग जनरल इंस्ट्रक्शंस में एक बार देख लेते हैं क्या-क्या है। This question paper is divided into 5 sections, section A, B, C, D and E, यानी 5 सेक्शन में आपको बटा हुआ QUESTION PAPER मिलेगा और हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल सकता है। कुछ बच्चे आंसर्स हिंदी में लिखते हैं, मान लीजिए अगर हिंदी में नहीं आता है तो आप अगर इंग्लिश में पढ़कर समझ लेते हैं तो अपना आंसर हिंदी में दे सकते हैं। जो लैंग्वेज आपको अच्छी तरह से आती हो, जिसमें आपकी मिस्टेक्स कम होने के चांस हों, जिसमें आप अपनी आंसर को आसानी से लिख पाएँ, उस लैंग्वेज में आप दे सकते हैं। चाहें तो हिंदी में लिख सकते हैं और अगर आप चाहें तो इंग्लिश में लिख सकते हैं। ज़्यादातर बच्चे इंग्लिश में ही लिखते हैं, इसलिए हो सकता है कि आपको जो QUESTION PAPER मिले वो केवल इंग्लिश में ही हो।
लेकिन अगर आप डिमांड करेंगे तो आपको हिंदी का QUESTION PAPER भी दिया जा सकता है, या ऐसा भी हो सकता है पहले से ही जैसे ये SAMPLE PAPER है दोनों ही लैंग्वेज में लिखा हुआ और छपा हुआ हो। तो पहला इंस्ट्रक्शन हमने देख लिया कि वो A B C D E यानी 5 पार्ट्स में डिवाइड होगा। दूसरा है ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, सभी क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, आपको हो सकता है इंटरनल चॉइस मिले, ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि पूरे सेक्शन में से कोई भी 5 क्वेश्चन करिए। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन आपके लिए क्या हैं, कंपलसरी हैं, करने ही करने हैं। देखिए सेक्शन ए में क्या कहना है, ये सेक्शन ए में 1 टू 5 क्वेश्चन है और जो 2 मार्क्स के हैं, ठीक है, 1 से 5 तक हैं, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप हैं और वो 2 नंबर के हैं। इंस्ट्रक्शंस को आसानी से पढ़ सकते हैं। 4 5 6 7 8, 8 में यहाँ पर लिखा भी है there is no overall choice in the question paper, however an internal choice has been provided. वही मैंने आपको बताया कि ओवरऑल कोई ऐसी चॉइस नहीं है, लेकिन इंटरनल चॉइस हो सकती है किसी क्वेश्चन में कि या तो क्वेश्चन का पार्ट ए करिए या फिर उसकी जगह पर जो दूसरा गिवन है वो कर सकते हैं। Section A very short answer type question है, इसमें 5 क्वेश्चन है 2 मार्क्स का। तो पहला क्वेश्चन देखिए, list 2 differences between the capitalist and socialist ideas of private property. ठीक है, कोई भी आपको दो, अब इन्होंने जैसे 2 कहा है तो आप केवल 2 ही लिखें, क्योंकि टाइम उसी अकॉर्डिंग, उसी आंसर के अकॉर्डिंग सेट किया जाता है कि बच्चे को इतना ही लिखना है, ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा आंसर लिख दें। केवल 2 डिफरेंस पूछे हैं तो 2 डिफरेंस लिखिए। डिफरेंस का मतलब ऐसा नहीं कि उनके बारे में आपको बताना है। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, write the name of any 4 factors affecting the climate of India. यानी इंडिया का जो क्लाइमेट है उसे कौन-कौन से जो फैक्टर्स हैं वो इफेक्ट करते हैं, कैसे बदल जाता है। तो 4 फैक्टर्स लिखना है, यानी हाफ मार्क्स का एक फैक्टर हो गया, तो ये भी 2 नंबर का है। आप कोई भी 4 फैक्टर जो आपको बताए गए हों, कराए गए हों, बहुत आसानी से लिख सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, what factors are responsible for the distribution of plants and animals in India. इसमें भी आपको फैक्टर्स ही लिखना है क्वेश्चन नंबर 3 में। What factors, जो भी फैक्टर्स हैं, are responsible for the distribution of plants and animals in India. 2 marks के हैं, तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 4 देखिए क्या है, you are an officer in charge for ensuring free and fair elections in assembly constituency in a state. So as an officer in charge, which two things will you focus for free and fair इलेक्शन कैंपेनिंग, तो मतलब अभी हमारे आ, इंडिया में करीब पाँच स्टेट में इलेक्शन हो रहा है, उसी से रिलेटेड इन्होंने एक क्वेश्चन डाल दिया होगा या लेसन से उठा लिया है। आपको इंचार्ज बना दिया गया है और कैंपेनिंग जो चल रही है उसमें से आपको इंचार्ज बना के बताया गया है कि ऐसे दो चीज़ें आपको बतानी हैं जो आप, जिस पर आप फेयर और फ्री इलेक्शन कराने के लिए कदम उठाएंगे। तो कोई भी दो आप इसका आंसर लिख सकते हैं। Now question number five देखिए, What are the two main features of the National Rural Employment Guarantee Act 2005? तो जो भी गारंटी एक्ट के दो मेन फीचर्स हैं, बहुत कॉमन फीचर्स होते हैं, वो सभी में होंगे, इसके लिए आपको आ, दो मार्क्स मिल जाएंगे। कोई दो पूछे गए हैं, दो लिख दीजिए और दो मार्क्स आपको आसानी से मिल जाएंगे। सबसे ज़रूरी बात जो है, कोई भी क्वेश्चन आप छोड़िए नहीं। अगर आप छोड़ देंगे तो टीचर के पास मार्क्स देने का कोई भी चांस नहीं होगा। अगर आप लिख देते हैं तो कुछ ना कुछ वो मार्क्स दे भी सकते हैं। तो सेक्शन बी में आ जाते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप है और यहाँ पर हैं थ्री क्वेश्चन थ्री मार्क्स ईच है, यानी टोटल नाइन मार्क्स के लिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्स पूछा गया है, what were the social economic and political conditions of Russia before 1905, यानी 1905 से पहले जो रसिया है उसकी सोशल और इकोनॉमिक पॉलिटिकल कंडीशन कैसी थी उसके बारे में बताना है। ये थ्री मार्क्स का है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करके आंसर देना पड़ेगा। यहाँ पर ऐसा नहीं लिखा हुआ write any four points, write any two points, तो यहाँ आपको अच्छी तरह से अपना आंसर लिखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन देखते हैं, Draw a cartoon about the model code of conduct for the guidance of political parties and candidates during elections. तो यहाँ आपको कार्टून बनाना है, जो कोड ऑफ कंडक्ट होता है इसके इलेक्शन के दौरान पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए, उससे रिलेटेड। तो आइए चलते हैं। देखिए अब इसमें आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, या तो आप जो हमने अभी क्वेश्चन पढ़ा है वो करना है, या फिर उसके नीचे देखिए आप लिखा हुआ है ओ आर और, या हिंदी में अथवा, इन दोनों में से कोई भी एक करना है। ऐसा नहीं है कि आप क्वेश्चन नंबर सेवन या एट या पूरे में से कोई एक करें। कभी-कभी स्टूडेंट को कन्फ्यूजन हो जाती है, तो हमें क्या करना है, सेवन में जो दोनों हैं उसी में से कोई भी एक करना है। Why are the candidates required to give detailed statement of their property? ये ज़्यादा आसान लग रहा है अगर आप कार्टून नहीं बना सकते, कि जो कैंडिडेट होता है इलेक्शन में उसको अपनी डिटेल देनी पड़ती है प्रॉपर्टी से रिलेटेड, क्यों? तो SOCIAL SCIENCE एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप आराम से पढ़ लेंगे तो बहुत आसानी से क्वेश्चंस के आंसर अपनी वर्डिंग में लिख सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 8, ये भी 3 मार्क्स का है। Enlist any 3 indicators used by social scientists to define poverty. या अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि एनी 3, इसका मतलब आपको 3 लिखने हैं। 3 से ज़्यादा भी मान लीजिए अगर आपके पास टाइम है तो लिख सकते हैं, बट कोई भी 3 लिखने हैं। अब हेडिंग डाल के आप उनको एक एक दो दो लाइन में एक्सप्लेन करके आप करीब एक पेज का आंसर बना सकते हैं। पुअर्टी को कैसे सोशल साइंटिस्ट जो होते हैं उन्होंने एक्सप्लेन किया है, उसके लिए आपको 3 इंडिकेटर बनाने हैं, बताने हैं। तो हेडिंग बना के लिखेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। एक हेडिंग बनाई, उसके बारे में 4 लाइनें लिख दी, 5 लाइनें लिख दी, दूसरी हेडिंग डाली, दूसरा इंडिकेटर लिखा, उसके बारे में 3-4 लाइनों में एक्सप्लेन कर दिया, इस टाइप से। Now here you are getting one more option. देखिए क्वेश्चन 8 में आपको फिर से ऑप्शन दिया जा रहा है। इसका ऑप्शन क्या है? Describe how the poverty line is estimated in India. अब यहाँ पर आपको पुअर्टी लाइन को बताना है, डिस्क्राइब करना है इंडिया के रिस्पेक्ट में। तो अब आ जाते हैं हम सेक्शन सी पर। देखिए फटाफट section C, long answer type question two cross five, यानी 5 नंबर के 2 क्वेश्चन हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है क्वेश्चन 9। क्वेश्चन 9 में एक ग्राफ है, आइए ग्राफ देख लेते हैं या चार्ट देख लेते हैं। कुछ इस टाइप से चार्ट है, निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों का प्रतिशत, और इस तरफ है आपके पास स्टेट, एक तरफ स्टेट है और दूसरी तरफ जो है वो परसेंटेज है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में इन्होंने क्या कहा है, in this given graph identify the name of state where the poverty ratio is the highest. Also mention one reason behind highest poverty ratio in the particular state. तो ग्राफ देख के, चार्ट देख के आप इसका आंसर बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 9 का ही सेकंड, दो पार्ट हैं यहाँ पर। In this given graph identify the name of state where the poverty ratio is the lowest. एक बार इन्होंने हाईएस्ट पूछ लिया है, दूसरी बार में ये लोवेस्ट पूछ रहे हैं सेकेंड पार्ट में। Also mention one reason behind the lowest poverty ratio in that particular state. एक टाइप से ये आपका अपोजिट क्वेश्चन हो गया, यानी वर्ड अपोजिट। एक बार इन्होंने हाईएस्ट पूछा, दूसरी बार लोवेस्ट पूछ रहे हैं। Now question number 10, Why is the independence of judiciary important in a democracy. ठीक है, यहाँ पर डेमोक्रेसी जो है वो प्रजातंत्र में स्वतंत्र न्यायपालिका क्यों आवश्यक है, इस टाइप से। तो ये फाइव मार्क्स का है, ये आपको लॉन्ग आंसर टाइप है तो थोड़ा सा आंसर भी बड़ा होना चाहिए। ये नहीं कि आपने आधे पेज में ख़त्म कर दिया, चार लाइनों में ख़त्म कर दिया। देखिए फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, इसमें आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, Why do we need a parliament, हमें पार्लियामेंट की आवश्यकता क्यों होती है, ये भी लॉन्ग आंसर टाइप है। Section D, case based questions, two questions four marks. तो यहाँ पे दो क्वेश्चन हैं, आप अच्छी तरह से इनको पढ़िए जो ये केस दिया हुआ है, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस बने होंगे वो इसी पे बेस होंगे। In which year America entered the first world war, तो इसका आंसर तो आपको दिख रहा होगा बहुत आसानी से। जैसे ही आप इसको पढ़ेंगे ठीक ढंग से, भाई अमेरिका के लिए पूछा गया है, ठीक है, जैसे ही आप इसको थोड़ा सा समझ के पढ़ेंगे आपको आंसर मिल जाएगा। नाउ 11 का सेकंड पार्ट, यानी 11 में टोटल थ्री पार्ट हैं। ये वाला क्वेश्चन वन मार्क्स का है, यहाँ पर थोड़ा सा अंदर लिखा हुआ है। सेकंड वाला जो पार्ट है वो भी वन मार्क्स का है। थर्ड पार्ट टू मार्क्स का है। Write the name of any one allied country which involve in the first world war. तो कोई भी अलाइड कंट्री आप ढूंढ लीजिए इसमें से, और फर्स्ट वर्ल्ड वार में जो इन्वॉल्व हुआ था उसका नाम लिख देना है। नाउ थर्ड पार्ट देखिए, what was the impact of first world war on Europe, यानी जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसका यूरोप पर क्या इफेक्ट आया। तो कोई भी जो भी वार होती है उसका इफेक्ट बैड ही होता है, उसमें बहुत सारा लॉस होता है, कंट्रीज़ करीब पाँच से दस साल बीस साल पीछे चले जाते हैं, उनकी डेवलपमेंट पे काफ़ी बुरा असर पड़ता है। तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं इसके आंसर में। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पर। देखिए यहाँ पर इन्होंने एक टेबल बनाई हुई है, टेम्परेचर डिग्री सेंटीग्रेड में बनाकर, और कुछ सिटीज़ के नाम भी दिए हुए हैं, रेनफॉल भी दिया हुआ है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, आप आराम से इसको देखिएगा। अगर ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में तो चार्ट को समझना और देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में भी इन्होंने तीन पार्ट बनाए हुए हैं। Name one station having maximum rainfall in the given table. Maximum rainfall कहाँ हो रही है उसका नाम दे देना है। Second part, name one dry station in the given table, यानी जो सबसे सूखा हुआ है जहाँ पर बारिश सबसे कम हो रही है उसको बताना है।
इसका जो थर्ड पार्ट है उसमें पूछा गया, इन्होंने क्या कहा है, two stations with most equitable climate, करीब करीब बराबर हैं जो, जहाँ पर बराबर वर्षा हो रही है, बराबर ड्राइस्ट भी हैं यानी सूखा भी है, उनके नाम आपको लिख देने हैं। तो बहुत ही सिंपल था ये। आगे आ जाते हैं सेक्शन ई, देखिए हम लोग फिफ्थ पे पहुंच गए हैं जो हमारा मैप बेस्ड है।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि टोटल थ्री क्वेश्चन हैं और थ्री मार्क्स के हैं। इसका मतलब एक सही आंसर के लिए आपको एक मार्क्स मिल जाएगा। तो अच्छी तरह से ध्यान से इसे पूरा करिए।
On the given outline political map of Europe, identify the place marked as A with the help of following information and write its correct name on the line marked near it. जो भी मार्क पॉइंट ए बना होगा वहाँ पर जो लाइन बनी होगी आपको उसका करेक्ट नाम देना होगा। सेकंड में क्या कह रहे हैं ये, on the given map of India locate the following. तो इन तीन में से मैप ऑफ इंडिया है, इंडिया के मैप में कोई भी दो आपको शो करना है, रिप्रेजेंट करना है। चिल्का लेक है एक, दूसरा इन्होंने बनाया है Sariska wild life sanctuary, third है वुलर लेक। ओके, अब अगर आप ब्लाइंड पर्सन हैं, विजुअली इम्पायर्ड हैं, तो यहाँ पर उनके लिए भी ऑप्शन में आता है। तो हमें नहीं लगता कि कोई ऐसा होगा, लेकिन फिर भी तो ये देखिए वो यूरोप का जो क्वेश्चन था, यूरोपियन मैप, वो यहाँ पर गिवन है और इंडियन मैप ये आ गया है। थोड़ा सा ये कट गया है, लेकिन आपको एग्ज़ाम में कंप्लीट पॉलिटिकल मैप इंडिया का मिलेगा। तो ये था वो SAMPLE PAPER जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसमें हमने BLUE PRINT भी बताया और सभी क्वेश्चंस के बारे में बता दिया है, डिस्कस किया है कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल EDU TERRA को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं इसी प्रकार के किसी अगले वीडियो में। Till then bye bye.